नमस्कार, मैं दीप्ति bundelkhandi jayeka में आज लेकर आई हूँ सेम से बनने वाली बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी। ये ना तो अचार है और ना ही सब्ज़ी है, ये बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है और इसे मेरे यहाँ बनाया जाता है, जो बहुत अच्छी लगती है खाने में। साथ ही ये बिना झंझट के बनकर तैयार होती है और ये इतनी खट्टी और चटकारेदार होती है। अगर आप इसको एक बार बना लेंगे ना तो आप सेम को इसी तरह से बार-बार बनाएंगे। तो अगर रेसिपी पसंद आए ना तो वीडियो को लाइक शेयर करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने यहाँ पर सेम ली है और ये मुलायम वाली सेम आपको लेनी है, बहुत ज़्यादा जिनमें बीज हार्ड हो वो हमें नहीं चाहिए। वैसे तो सेम में बीज होता है, पर इस तरह से मैंने ले ली है सेम। और इसके जो ये किनारे के रेसे होते हैं ना, तो इनको हमें कट करके निकाल देना है। अब यहाँ पर हमने सारी सेम को अच्छे से क्लीन कर लिया है, धुलकर उसके रेसे निकाल दिए हैं दोनों साइड से। अब ले रही हूँ मैं यहाँ पर एक हांडी में पानी। पानी को हम गर्म होने के लिए रख देंगे और जब पानी बहुत अच्छे से उबलने लगेगा तब हम उसमें ये सेम डाल देंगे। आप चाहें तो कुकर में एक सीटी लगा सकते हैं, पर वो ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। इस तरह से अगर आप पकाएंगे तो बीच में देखते जाएंगे, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है सेम को। इसको पकाया जाता है, बस इस तरह से हाथ से आप दबा कर देखिए नेल्स से और वो कट जाए, इतनी हमें इसको पकानी है। अब यहाँ पर मैं अच्छे से सेम को इसी तरह से खुले बर्तन में ही पका रही हूँ और मैंने आंच को बंद कर दिया है। यहाँ पर सात से आठ मिनट लगे थे और ये सेम अच्छे से पक गई है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस तरह से सेम का पानी बिल्कुल हटा देंगे और साइड में एक प्लेट में निकाल कर रख लेंगे उसको हम। मैंने यहाँ पर अच्छे से इसको फैला दिया है, क्योंकि ये जो रेसिपी हम बनाते हैं इसमें हमें बिल्कुल भी पानी नहीं चाहिए होता है। इसका हमें पानी बहुत अच्छे से निचोड़ देना है। और ये इस तरह से सेम पक गई है, तो इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद चाकू की सहायता से आप इसको इस तरह से कट कर लीजिए। या बहुत कई बार ऐसा भी होता है कि जब मेरे यहाँ ये रेसिपी बनती है तो साबित सेम जो होती है उसी को हाथों से निचोड़ कर बढ़िया से उसका पानी निकाल देते हैं और इसी तरीके से वो बना ली जाती है रेसिपी। लेकिन मैंने यहाँ पर इस तरह से टुकड़े कट कर लिए हैं और उसके बाद ये देखिए मैं अच्छे से दोनों हथेलियों के बीच इसको दबाकर इसका पानी बहुत अच्छे से निकाल रही हूँ और ये इस तरह से निचोड़ दिया है मैंने।
इसमें जो बीज वगैरह है वो भी बने रहने दीजिए। सेम की ये जो चटकारेदार रेसिपी बनती है ये बहुत टेस्टी होती है। जब मैंने भी पहली बार खाई थी तो मुझे भी नहीं समझ आ रहा था कि ये क्या है। ना तो ये सब्जी जैसा टेस्ट होता है कि आपको इसे छौंकना है, बनाना है, और ना ही ये अचार होता है। ये बहुत ही मज़ेदार रेसिपी होती है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से सारा पानी हटा दिया और सेम को एक दूसरे बाउल में इस तरह से निकाल लिया है। बहुत अच्छे से साइड में कर देंगे हम। ये देखिए कितने अच्छे से इसका पानी एकदम से निचोड़ दिया और अब हमें इसी तरह की सेम चाहिए है। अब यहाँ पर बारी आती है कुछ ऐसे मसाले जो बहुत ही अच्छे होते हैं और घर में भी मिल जाते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है लहसुन और अदरक। इस रेसिपी में प्याज नहीं पड़ता है। यहाँ पर मैं लहसुन ले रही हूँ और अदरक ले रही हूँ। तो लहसुन को, अदरक को आप चाहें तो पीस कर भी डाल सकते हैं अगर आपको पेस्ट डालना है, पर इस तरह से ग्रेट करके डालिए तो ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में और बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है पूरे में। यहाँ पर मैंने लहसुन और अदरक दोनों को बहुत अच्छे से इस तरह से ग्रेट कर लिया है, ये अदरक वाले ग्रेटर से। यहाँ पर ये जो सेम है इसमें हमें ये कच्चा ही मिला देना है, किसी तरह से इसको पका कर नहीं डालना है, बस ऐसे ही कच्चा मिला देंगे हम। अब यहाँ पर मिलाएंगे थोड़े से मसाले। तो मैं chilly flecks डाल रही हूँ, आपके पास अगर chilly flecks ना हो तो जो साबुत लाल मिर्ची होती है आप वो भी मिला सकते हैं पीस कर, हल्की मोटी सी पीस लीजिए। यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है, chilly flecks डाला है और नमक डाला है। तो अभी ये दो चीज़ें मिक्स की हैं। आगे देखिए मैं इसमें कितनी मज़ेदार सी रेसिपी डालूंगी। वही एक सीक्रेट चीज़ होती है जिससे सेम की रेसिपी में टेस्ट आता है। ये है छिरका। ये विनेगर नहीं है और ना ही ये मतलब साइट्रिक एसिड टाइप का कुछ है, ये सिरका है। जो ओरिजिनल सिरका घर में बनाते हैं गन्ने के रस से, ये वही है। तो हमें इस रेसिपी में सिरके को डालना है। सिरके से ही इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है, जो इस रेसिपी में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। अगर आप छिरका नहीं पसंद करते हैं तो आप नींबू का रस डाल सकते हैं। और ये लीजिए, अब यहाँ पर जा रहा है कच्चा सरसों का तेल। आप इसको अचार मत समझिएगा, ये अचार नहीं है क्योंकि ये स्टोर करके नहीं रखा जाता है।
इसको एक से दो दिन में खा लिया जाता है, वो भी दूसरे दिन आपको फ्रिज में रखना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए मसाले गए, नमक, chilly flecks, shirka, ऑयल, लहसुन, अदरक और अब इसके बाद इन सभी चीज़ों को मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया और हरे धनिए को भी मिक्स कर देंगे। तो लीजिए बनकर तैयार हो गई है हमारी टेस्टी सी सेम, जो ये सेम की मज़ेदार सी रेसिपी है।
अगर रेसिपी पसंद आए तो इसको बनाकर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।